आईये दोस्तों आज हमको हम आपको सिखा रहे हैं चांदी की उटी कैसे बना जा रहे हैं यह फोटो देख रहे हैं आप लैप्टॉप पे एक यह उटी जो स्टार के डिजैन में बनी हुई है इसके अंदर पदले पदले नग लगे हुए हैं जिसे अमरीकन जड़कन कहते है और यह किस प्रकार से त्यार हुई है आज हम आपको इसके जानकरी दे रहे हैं सबसे प्रथम हमने एक चांदी का टुपड़ा लिना है उसको चोरस करके जितनी चोड़ाई की उठी आपने यूज करनी है जितनी चोड़ाई की पहनी है उतनी चोड़ी मिशीन में करके रूलर की मिशीन आती है जिसमें कम से कम 22 तरह की तारें त्यार होती है उसमें से उन रूलरों ने प्रथम दो तीन रूलर दे करके और उसके चुड़ाई पत्ती में दे करके सबसे पहले हमने इन स्टारों को डिजन त्यार करना है उसके बाद ये जो तारें किस प्रकार बनी हुई है बीच में इसको काटना है ये पत्ती बना करके दो जैसे ये पत्ती त्यार हुई है जैसे ये पत्ती त्यार हुई है इसके बीच में इसको ऐसे काट देना है कटर से आप काट आपके काटका कि आप आपके और लिटा की और जब यह उंठी अच्छी तरह त्यार हो जाए तो इसके अंदर शुरा करने है जितने नगीने हमने लगाने है उतने शुरा करने है लगा करके आप देख रहे हैं इसके उपर अच्छी तरह फिर फिर पालिश की जाएगी फिर उसके उपर जर्कल लगाए जाएगे फिर अच्छी तरह दुलाई की जाएगी उसके बाद ये डिजयर्म त्यार होगा वैसे यदि हम बना कर दिखाएं तो उससे आपको समझ में ज़्यादा आएगा किन्तों हम सिर्व ये बताने जा रहे हैं आपकी जानकरी के लिए कि इस उठी को बनाने में कम से कम कम से कम एक घंडा से ले करके दो घंडे लग सकते हैं तीन घंडे भी लग सकते हैं क्योंकि यदि हमने सिंपल उठी त्यार करनी है तो ये डिजयर्म त्यार नहीं हो पाएगा यदि हमने पूरा डिजयन बनाना है तो हमें हमारे पास सांचा भी नहीं है यदि पूरा सांचा हमारे पास त्यारा है तो इसके बनने में सिर्फ एक गंटा ही लगता है यदि हमारे पास सांचा नहीं है इसका बना हुआ तो इसके बनाने में कम से कम 3-4 गंटे लग सकते हैं और ये मूठी त्यार हो सकती है धन्यवाद